अगर आप लोग भी अपने कबर्ड को ऑर्गेनाइज करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। आज इस वीडियो में ऐसे टिप्स एंड हैक्स शेयर कर रही हूँ जिससे आपके कबर्ड में रखे कपड़े कभी ख़राब ही नहीं होंगे। मतलब तीन से चार महीने तो आपको बिल्कुल छूना ही नहीं पड़ेगा। कुछ ऑर्गेनाइजर्स भी मैं यूज़ करती हूँ, उनके बारे में भी बताऊँगी आप लोगों को कि वो कितना हद तक यूज़फुल है या फिर यूज़फुल नहीं है। So hello friends, I am Rupa, welcome to the channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज के इस इंटरेस्टिंग से वीडियो को। वीडियो को ज़रूर से फुल वॉच कीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, एक लाइक करके मुझे थोड़ा सा मोटिवेट ज़रूर कीजिएगा। सो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने अपने कबर्ड को ना खाली कर लिया है। कुछ बहुत चीज़ें हैं अभी उसमें, बट मैंने इस तरीके से ना बेड के एक तरफ सारे कपड़े को अच्छे से रख दिया है ताकि मुझे थोड़ा सा जगह मिल पाए। जब मैं चीज़ें अच्छे से रखूँ, ऑर्गेनाइज़ करूँ ना, तो मुझे थोड़ा स्पेस मिले, इसलिए मैंने एक तरफ रखा हुआ है। मेरे पास कुछ कपड़े थे दो चार जो मुझे आयरन भी करने थे। मैं कपड़े ना अपने खुद से आयरन करना पसंद करती हूँ। हाँ, साड़ी वगैरह है जो ड्राइवर्स में भेज दिया या फिर पॉलिश में भेज दिया, लेकिन जो भी कॉटन के सूट वगैरह हैं वो मैं खुद से ही आयरन करना पसंद करती हूँ। मेरे पास कोई आयरनिंग के लिए टेबल नहीं है, मैं इसी तरीके से ना बेड में बैठ करके आराम से आयरन कर लेती हूँ। और आयरन करने के लिए ना मेरे पास गारमेंट स्टीमर भी है, बट पता नहीं मुझे ये नॉर्मल वाला ही आयरन अच्छा लगता है, तो मैं इसी से आयरन कर लेती हूँ। और इस तरीके से ना मैंने अपने जो भी कपड़े थे जो मेरे आयरन नहीं हो रखे थे उनको मैंने अच्छे से आयरन कर लिया, ताकि जब मैं ऑर्गेनाइज़ करूँ चीज़ें तो सारे कपड़े मेरे एक जगह पर हो। तो यहाँ से मैंने स्टार्ट करा है। ये दो ऑर्गेनाइजर्स हैं मेरे पास जिनमें ना मैं अपने वेस्टर्न वियर्स को रखती हूँ। मैं अपने पूरे फैमिली के साथ रहती हूँ तो ज़्यादा मैं वेस्टर्न वियर ना पहन नहीं पाती हूँ, जैसे वन पीस वगैरह है तो ये सारी चीज़ें मैं पहन नहीं पाती हूँ। जब हम बाहर जाते हैं घूमने तभी इनका नंबर आता है। तो इस तरीके से ना इसीलिए मैंने इन ऑर्गेनाइजर्स का यूज़ किया है इनको रखने के लिए, क्योंकि बार बार ये यूज़ में आते नहीं है, तो इस तरीके से मैंने रख दिया है। तो यहाँ पर ये जो ऑर्गेनाइजर्स है ना, इनकी प्रॉब्लम पता है क्या है, इनको ना एक अच्छा शेप नहीं मिल पाता है। जब भी आप इनमें कपड़ा रखते हो ना तो बिल्कुल वो स्टेबल मतलब अच्छा नहीं लगता है, अच्छा सा शेप नहीं आता है। तो इनको एक शेप देने के लिए मैंने इस तरीके का ना ये कार्डबोर्ड का कटिंग लगाया था ग्लू गन की हेल्प से, जो कि अभी थोड़ा सा निकल गया था, तो मैंने फिर से ये रीसेट किया है। सोचा आपके साथ फिर से शेयर करूं। मैंने काफ़ी पहले अपने वीडियो में शेयर किया था, बट उस टाइम मेरे ज़्यादा सब्सक्राइबर्स नहीं थे। अभी बहुत सारे लोग मेरे से जुड़े हैं नए, तो मैंने सोचा कि फिर से आपके साथ शेयर करूँ। इस टाइप के जो ऑर्गेनाइजर्स होते हैं ना, काफ़ी रीजनेबल रेट में अवेलेबल होते हैं। ये मैंने मीशो से मंगाया था, सिक्स पीसेस का सेट था और ये काफ़ी पहले से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। अभी तक ना ये ख़राब बिल्कुल नहीं हुए हैं। हाँ, एक के चेन थोड़े से एक साइड से ख़राब हुए हैं, बाकी ये अभी तक जैसा था वैसा ही है। सो कुछ आइडिया लगा करके हम इनको अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपके पास भी इस टाइप के कुछ ऑर्गेनाइजर्स हैं तो आप भी इनको एक अच्छा सा शेप देने के लिए इन कार्डबोर्ड पीसेस का यूज़ कर सकते हैं। कटिंग लगा करके ग्लूगन की हेल्प से आराम से चिपक जाते हैं और अच्छे से इनको एक शेप दे करके आप अपने कपड़ों को आराम से इसमें ऑर्गेनाइज कर सकते हैं।
वेस्टर्न वियर के लिए मेरे पास दो ऑर्गेनाइजर्स हैं। एक में तो मैंने ऐसे को रख दिया है जो मैं बिल्कुल कम पहनती हूँ, उनका नंबर बिल्कुल ही कम आता है, और एक में ऐसे कपड़ों को रखा है जो मैं पहन लेती हूँ महीने में एक बार, दो महीने में एक बार, और इस तरीके से मैंने अलग अलग करके दोनों को यूज़ कर लिया है। नेक्स्ट मेरे पास इस टाइप के ऑर्गेनाइजर्स हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। मुझे तो ये बहुत ज़्यादा पसंद है पर्सनली। ये मैंने फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया था। तीन ऑर्गेनाइज़र का सेट मैंने परचेज़ किया था। सो इनको तो आप कार्डबोर्ड से भी बना सकते हो ईजिली घर पे भी। तीनों ऑर्गेनाइजर्स को मैंने अलग अलग तरीके से यूज़ किया है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के कपड़े मैंने रखे हुए हैं इसमें। पहले वाले में मैंने अपने गाउन को या फिर पार्टी वेयर के कपड़े को रखा हुआ है। बीच वाले में मैंने अपने सूट के सेट जो सेट के साथ आते हैं ना उनको रखा हुआ है, और थर्ड वाले में मैंने अपने कुर्तीज़ को रखा हुआ है, जैसे बिना सेट के जो आते हैं ना कपड़े उनको रखा हुआ है। तो इससे क्या होगा ना, इस टाइप से रखने से कि आपके जो कपड़े हैं ना वो बिल्कुल मिक्स नहीं होंगे, आराम से आप उनको यूज़ कर सकते हैं। सो कैटेगरी वाइज रखने से यही फ़ायदा होता है कि जो चीज़ें आपको चाहिए जब वो आप निकाल लो, उनको यूज़ कर लो, फिर वापस से उनकी जगह पर उनको रख दो। आप लोगों ने बहुत बार मुझसे पूछा है मेरे सूट, मेरे कुर्तीज़ के बारे में कि मैंने कहाँ से परचेज़ किया है। तो जनरली वो मिंत्रा से होते हैं, अजियो से होते हैं। तो अगर आप लोगों को इनमें से किसी का लिंक चाहिए तो आप लोग मुझे बोल सकते हो कमेंट सेक्शन में, मैं आपको पर्सनल लिंक दे दूँगी। ये जो आप वाइट कलर का ऑर्गेनाइज़र देख रही हो ना, ये मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया था, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था, तो मैंने दो का सेट ऑर्डर किया था और काफ़ी अच्छी क्वालिटी में मुझे रिसीव हुआ है। सो एक में तो मैं अपने टॉवल्स को रखती थी ऑर्गेनाइज़ करके, जैसे कि मैंने अभी एक्सचेंज किया, आप लोग आप लोगों ने देखा, मैंने अपने डीआईवाई वाले ऑर्गेनाइज़र में उसको शिफ्ट कर दिया है, जो कि आपको ग्रीन कलर का दिख रहा है। उसमें मैंने अपने सारे टॉवल्स को ऑर्गेनाइज़ करके रख दिया है और इसमें मैंने जो चीज़ें मैंने उसमें रखी थी उसको मैंने इसमें रख दिया है वाइट वाले में। और काफ़ी अच्छा, मतलब बहुत सारे साड़ीज़ ड्रेसेस मेरे उसमें आ गए हैं। और यहाँ पे ये जो आप आ, साड़ी देख रहे हो ना, ब्लू कलर का, काफ़ी प्यारा है। ये मेरे हस्बैंड मेरे लिए तीज में लेकर के आए थे, बट काफ़ी ब्राइट कलर होने के कारण मैंने ना इसको तीज में नहीं पहना, बट अभी शादी बहुत सारे आ रहे हैं तो उनमें मैं इसको यूज़ करने वाली हूँ। हमारे पास जो भी हैंडबैग्स होते हैं उनको भी प्रॉपर तरीके से रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप ऐसे ही रख दोगे ना, कुछ बहुत एक्सपेंसिव भी रहते हैं तो ऐसे ही रख देते हैं बहुत बार, और उनका कलर, उनका शाइन बहुत ज़्यादा उसमें डर्ट्स भी आ जाते हैं, गंदगी जिसको हमें बाद में फिर क्लीन करना पड़ता है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो उससे बेटर है कि हम इस तरीके से अपने पर्स को, अपने हैंडबैग्स को कवर करके रखें, तो आपको बाद में बिल्कुल मेहनत करनी ही नहीं पड़ेगी। सो यहाँ पे मैं अपने पर्स को ना इस तरीके से कवर करके ही रखना पसंद करती हूँ। सो कुछ बहुत ऑर्गेनाइजर्स हमारे पास होने ही चाहिए। जितने मेरे पास ऑर्गेनाइजर्स हैं ना वो काफ़ी काम के हैं, बहुत ज़्यादा मेरे तो बहुत अच्छे काम में आ रहे हैं।
और अगर आप चाहते हो अपने, आपके घर आपका कबर्ड बिल्कुल ऑर्गेनाइज लगे तो कुछ बहुत ऑर्गेनाइजर्स तो हमारे पास होने ही चाहिए। मैंने ना इस वीडियो को काफ़ी छोटा करने की कोशिश करी बट नहीं हो पाया। दस मिनट क्रॉस हो ही गया तो प्लीज़ पूरा ज़रूर देखिएगा, यहाँ तक देखा है तो। आगे भी काफ़ी सारे hacks आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सो कई बार क्या होता है ना, हमारे कबर्ड में हमने बहुत सारे हैंगर यूज़ करे होते हैं और जो कि अलग अलग टाइप के हमने यूज़ किया, कर दिया होता है और वो देखने में ना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका कबर्ड बिल्कुल नीट एंड क्लीन लगे, टाइडी लगे, अच्छा लगे देखने में, तो बिल्कुल आप एक जैसा हैंगर यूज़ करें। सो मैंने यहाँ पे ना ये वेलवेट वाले हैंगर यूज़ किया है और बिल्कुल वो सारे मैं हटाने वाली हूँ और यही ब्लैक वाले मैं यूज़ करने वाली हूँ। आजकल ना हमारे पास काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट फैब्रिक की साड़ी होती है, ऑर्गेन्जा हो गया, टिश्यू हो गया, जो जल्दी से ना हैंगर्स में टिकती नहीं है। तो आप ये ट्रिक लगा सकते हो। पहले अपने साड़ी को रख दिया, ऑर्गेन्जा या फिर टिश्यू साड़ी को इस तरीके से रख दिया, उसके बाद ऊपर से आप इस तरीके से अपने हैवी ब्लाउज़ को उसमें रख दीजिए, तो आराम से आपके जो साड़ी है ना वो टिकी हुई रहेंगी, बिल्कुल भी स्लिप नहीं होंगी। सो आगे एक और ट्रिक शेयर करने वाली हूँ, वीडियो में बने रहिएगा। एक ऑर्गेनाइज़र मेरे पास बच गया था तो उसमें ना मैंने अपने साड़ी के जो भी मैचिंग पेटीकोट्स हैं उनको रख दिया है। साड़ी भी हम इसी कबर्ड में रखने वाले हैं तो उनके साथ वाले पेटीकोट भी हमें उनके पास ही रखना होगा, है ना। सो यहाँ पे हम आ जाते हैं अपने कबर्ड में। तो यहाँ पे आ, मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया था, अपने कबर्ड को अच्छे से पोंछ लिया अच्छे से गीले कपड़े से। और यहाँ पे ना मैं इस बबल रैप का यूज़ कर रही हूँ लाइनर के लिए। आप न्यूज़पेपर मत लगाइएगा क्योंकि मैंने अपने बेटू के कबर्ड में लगाया हुआ है, वहाँ पे मुझे ना कॉकरोचेस देखने को मिलते हैं। तो न्यूज़पेपर ना कॉकरोचेस को अट्रैक्ट करता है अपने तरफ। तो इस तरीके से आप कोई भी चीज़, दूसरी चीज़ आप लगा सकते हो। आप शॉपिंग बैग्स का भी यूज़ कर सकते हो, उसको कटिंग करके इस तरीके से लगा सकते हो। मैंने यहाँ पे बबल रैप लगाया है और इसको ना फिक्स करने के लिए मैं यहाँ पे डबल साइडेड टेप का यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि जब भी हम चीज़ें रखते हैं ना, कोई भी ऑर्गेनाइज़र आपने रखा है तो उसको जब भी आप बाहर निकालोगे या फिर वापस से रखोगे तो ये ना अपने जगह से फिर हिल जाते हैं, मतलब अपने जगह से शिफ्ट हो जाते हैं। तो उसको फिक्स करने के लिए मैंने डबल साइडेड टेप का यूज़ किया और देखिए बिल्कुल ये फिक्स हो जाते हैं और बिल्कुल भी ना ये ख़राब नहीं होंगे। कुछ साड़ियाँ ऐसी भी होती है हमारे पास जो बिल्कुल लाइट वेट होती है, ऑर्गेन्जा फैब्रिक की होती है, बहुत ज़्यादा स्लिपरी भी होती है, ब्लाउज़ भी उनका उतना ज़्यादा हैवी नहीं होता है। तो आप इनको ना इस तरीके से फिक्स कर सकते हो, कपड़े वाले क्लिप लगा दीजिए आप उनके दोनों तरफ और बिल्कुल ये अपने जगह से बिल्कुल भी नहीं हिलने वाली हैं, एकदम अपने जगह में फिक्स रहेंगी। ऑर्गेनाइज़र के बगल में थोड़ा सा मेरा स्पेस बच रहा था, वहाँ पे मैंने ना अपने सारे फाइल्स को रख दिया है। बहुत सारे हमारे पास लेगिंग्स होते हैं, प्लाजो होते हैं, पैंट्स होते हैं जो कि हम अलग से रखते हैं। हमारे पास सेट वाले भी होते हैं बट अलग से भी हम कुछ बहुत रखते हैं। सो, हमारे पास इस तरीके के साड़ी वाले ऑर्गेनाइज़र काफ़ी सारे इकट्ठे हो जाते हैं। जब साड़ी हम परचेस करते हैं उसके साथ हमें कभी कभी मिल जाते हैं।
तो इनको हम इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं एज ऑर्गेनाइज़र अपने पैंट लेगिंग्स को रखने के लिए। और जो भी स्पेस कम पतला सा स्पेस कहीं पे आपके बच जाए ना कबर्ड में, वहाँ पे आप इनको आराम से रख सकते हैं। जब भी कहीं हम बाहर निकलते हैं ना, उस टाइम पे हम एक स्कार्फ ज़रूर अपने साथ कैरी करना पसंद करते हैं।
हैं।
सो उसके लिए ना मैंने यहाँ पे ये ऑर्गेनाइज़र बनाया था, काफ़ी पहले बनाया था। तो बैंगल की हेल्प से मैंने इस तरीके से इनको सेलो टेप की हेल्प से अटैच कर करके धागे से बाँध दिया था। और इस तरीके से ना मैं अपने सारे जो भी स्कार्फ हैं उनको रखती हूँ। काफ़ी इजी होता है, जब कभी भी जो मुझे चाहिए वो फटाफट से सामने दिख जाता है, उनको लेकर के मैं निकल जाती हूँ। सो चलिए अब आपके साथ शेयर करती हूँ अपने कबर्ड का फाइनल लुक। सो कुछ ऑर्गेनाइज़र यूज़ करने से ना हमारे कबर्ड में बहुत सारे स्पेस हम क्रिएट कर सकते हैं और काफ़ी सारी चीज़ें रख सकते हैं और ऐसे रख सकते हैं ना बाहर से वो बिल्कुल भी क्लटर नहीं लगेंगे, बिल्कुल ऑर्गेनाइज लगेंगे देखने में। तो इस तरीके से छोटे से कबर्ड में मैंने बहुत सारे कपड़े रख लिए हैं और बिल्कुल ऑर्गेनाइज तरीके से। कैसा लगा आप लोगों को ज़रूर से बताइएगा कॉमेंट सेक्शन में। कबर्ड के वर्टिकल स्पेस को भी ज़रूर से आप यूज़ कीजिए। तो यहाँ पे मैंने कुछ एडेसिव लगा करके ना अपने कैरी बैग्स को लगाए हुए जो मुझे पसंद आते हैं ना, मैं मैं उनको रख लेती हूँ। और इस तरीके से आप कपड़ों को ना कैटेगरी वाइज रखेंगे ना तो बिल्कुल भी मिक्स एंड मैच नहीं होंगे आपके कपड़े, एक दूसरे के बीच में फंसेंगे नहीं, तो आपके जो कबर्ड है ना वो बिल्कुल जल्दी ख़राब नहीं होंगे। तीन से चार महीने, पाँच महीने तक भी आप अपने कबर्ड को नहीं छुएंगे ना, ठीक नहीं करेंगे, तभी भी आपके कबर्ड ना ख़राब नहीं होने वाले। और ये ट्रिक ज़रूर से हमेशा अप्लाई कीजिए कि कुछ चीज़ें आप जब ऐड करते हैं अपने कबर्ड में, कुछ कपड़े नए ऐड करते हैं तो कुछ पुराने कपड़े को ज़रूर से बाहर निकालिए। सो देखिए इस तरीके से मैंने बहुत सारे कपड़े बाहर निकाले, कुछ तो मैं डोनेट करने वाली हूँ और कुछ मुझे घर पे यूज़ करने हैं। So friends that's all for today, take care, bye bye.